Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं बात करूंगा chhattisgarh सरकार के एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट की, Ram Van Gaman Path. क्या है Ram Van Gaman Path, इसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। ये chhattisgarh का पर्यटन बहुत अलग स्तर पर ले जाएगा ये प्रोजेक्ट। हम ayodhya में ram मंदिर के बारे में तो जानते हैं जिसका निर्माण अब शुरू हो चुका है, लेकिन chhattisgarh के Ram Van Gaman Path के बारे में हम बहुत ज़्यादा नहीं जानते। आप जानते हैं प्रभु श्री राम को 14 वर्ष का वनवास हुआ था। इस वनवास काल में भगवान श्री राम ने कई ऋषि मुनियों से शिक्षा और विद्या ग्रहण की, तपस्या की और भारत के आदिवासी और तमाम तरह के भारतीय समाज को संगठित करके उन्होंने धर्म के मार्ग पर उनको चलाया। भगवान श्री राम जब वनवास के लिए गए थे तो किन किन जगह से होके गुजरे थे? ऐसा माना जाता है ayodhya से उन्होंने अपनी यात्रा प्रारंभ की थी, फिर वो तमसा नदी के पास गए थे जो ayodhya से लगभग 20 किलोमीटर दूर है। यहाँ पर उन्होंने नाव से नदी पार की। फिर श्रृंगवेरपुर तीर्थ, पुरई गांव, प्रयाग, chitrakoot, सतना, दंडकारण्य, पंचवटी, सर्वतीर्थ, पर्णशाला, तुंगभद्रा, शबरी का आश्रम जो पंपा तुंगाभद्री नदी का पुराना नाम है उसी के किनारे पे हम्पी में बसा हुआ है शबरी का आश्रम, ऋष्यमूक पर्वत, कोडिकरई, उसके बाद रामेश्वरम, धनुषकोडी और फिर श्रीलंका पहुंचे थे पुल पर पार करके पूरी सेना के साथ। श्रीलंका में जब वो गए तो नुवारा एलिया करके एक पर्वत श्रृंखला है, वहां पर वो गए थे। तो ये भगवान राम का पूरा एक पथ था जो उन्होंने लिया था वनवास के समय। अब ये इसमें जो chhattisgarh के अंदर था वो कौन सा था, यानी भगवान राम ने बहुत लंबा समय chhattisgarh में बिताया। मैं आपको दंडकारण्य के बारे में बताता हूँ जहाँ पे उन्होंने अपना समय बिताया था। तो दंडकारण्य में आज की तारीख में आंध्र प्रदेश, ओडिशा और chhattisgarh का काफ़ी बड़ा हिस्सा आता है। तो भगवान राम के वनवास काल में ऐसे टोटल chhattisgarh की सरकार ने 75 प्लेसेस हैं जिनको आइडेंटिफाई करा है, जिन्हें अब आपस में जोड़ा जाएगा एक सर्किट के रूप में। इनकी कुल लंबाई जो होगी वो लगभग 2260 किलोमीटर होगी। ऐसा भी माना जाता है कि 14 साल का वनवास था, उसमें से 10 साल भगवान श्री राम ने chhattisgarh में ही बिताए थे। तो अब भूपेश बघेल जो मुख्यमंत्री हैं chhattisgarh के, Ram Van Gaman Path की घोषणा उन्होंने दिसंबर 2020 में करी थी और ये उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है। तो टोटल जो Ram Van Gaman Path बनेगा वो 528 किलोमीटर का मार्ग होगा। उसके दोनों किनारों पर 1.5 लाख से अधिक पौधे लगाए जाएंगे। बहुत तरह के पेड़ इसमें लगेंगे जैसे पीपल, बरगद, जामुन, अर्जुन का पेड़, करंज, नीम इत्यादि। और यहाँ पर जो स्थल बनेंगे उनमें entrance door, interpretation centre, cultural centre, cafeteria, display board, sign board, बहुत कुछ होगा। इसके अलावा योगा, मेडिटेशन सेंटर, प्रवचन केंद्र, धर्मशालाएं, प्रयोगशालाएं, ये सब भी बनेंगी।
अब हम ये देखते हैं कि chhattisgarh में पहला चरण जो इसका बनेगा उसमें जो नौ जगह चिन्हित की गई हैं वो कौन सी हैं। जैसा मैंने बताया, नॉर्थ chhattisgarh से साउथ chhattisgarh तक ये पाथ, ये पथ Ram Van Gaman Path होगा। तो सबसे पहली जगह जो इसमें है वो है सीतामढ़ी हरचौका, जो कोरिया डिस्ट्रिक्ट में आती है। इसे माँ सीता की दिव्य रसोई भी बोलते हैं। यहाँ पर भगवान राम के पैरों के निशान वाले शिलालेख भी पाए गए हैं। मवई नदी के तट पर है ये सीतामढ़ी हरचौका और यहाँ पे गुफा भी है जिसमें सत्रह कमरे हैं। यहाँ पर एक शिवलिंग भी है जो बीस फीट ऊंचा है। उसके बाद है रामगढ़, रामगढ़ की पहाड़ी। सरगुजा जिले में रामगढ़ की जो पहाड़ी है उसमें तीन कक्षों वाली सीता बेंगरा गुफा है। ये देश की सबसे पुरानी नाट्यशाला इसे कहा जाता है। कहा जाता है कि वनवास काल में भगवान राम यहाँ पहुंचे थे और यह सीता का कमरा था। कालिदास ने जब मेघदूत किताब लिखी तो उसमें भी इसका वर्णन उन्होंने किया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है। यहाँ पे एक गुफा का नाम जोगी मारा भी रखा गया है, जिसमें ऐसा माना जाता है कि भगवान राम ने एक तपस्वी का भेष धारण किया था। उसके बाद है अगली जगह जिसको बोलते हैं शिवरी नारायण। जांजगीर चांपा जिले के इस स्थल पर रुककर भगवान राम ने शबरी के झूठे बेर खाए थे। तो शिवनाथ, जोंक और महानदी, उनका त्रिवेणी संगम होता है यहाँ पर। शिवरी नारायण दो शब्दों से मिलकर बना है, शबरी और नारायण। ये जगह माता शबरी के मातृत्व का प्रतीक है, उनकी भगवान राम के प्रति आस्था का प्रतीक है। उसके बाद अगली जगह है तुरतुरिया। बलौदा बाजार भाटापारा जिले के इस स्थान को लेकर जनश्रुति यह कहती है कि महर्षि वाल्मीकि का आश्रम यहाँ पर था और यहीं पर लव और कुश का जन्म हुआ। बलभद्री नाले का पानी चट्टानों के बीच में से निकलता है और उसमें आवाज़ आती है तुर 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 तुर, तो इसलिए इस जगह का नाम ही तुरतुरिया पड़ गया। सो ये लव कुश का जन्म स्थान है, यहाँ पर महर्षि वाल्मीकि का आश्रम था। अगली जगह है चंदखुरी। ये रायपुर जिले में है, एक छोटा सा गांव है बेसिकली, एक सौ छब्बीस तालाब हैं यहाँ पे और यहाँ पे माता कौशल्या का जन्म हुआ था और इसीलिए chhattisgarh को हम भगवान राम का ननिहाल बोलते हैं। कौशल्या माता का दुनिया में ये एकमात्र मंदिर है। उसके बाद अगली जगह है राजिम। गरियाबंद जिले का प्रयाग इसे कहा जाता है। लोमेश ऋषि का आश्रम है यहाँ पे। यहाँ पे तीन नदियाँ मिलती हैं, सोंढुर, पैरी और महानदी।
भगवान श्री राम ने इस स्थान पर अपने कुल देवता महादेव की पूजा की थी, इसलिए यहाँ पर कुलेश्वर महाराज का मंदिर भी है। यहाँ पर रामनवमी पर एक मेला भी लगता है। अगली जगह है सिहावा। धमतरी जिले के सिहावा की विभिन्न पहाड़ियों में बहुत सारे ऋषियों के आश्रम हैं, जैसे अंगिरा आश्रम, श्रृंग ऋषि आश्रम, कंकर ऋषि आश्रम, शरभंग ऋषि आश्रम, गौतम ऋषि आश्रम, अगस्त्य ऋषि आश्रम इत्यादि। भगवान राम ने दंडकारण्य के आश्रम में ऋषियों से भेंट कर काफ़ी समय यहाँ पर बिताया था। तो ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट जगह है, घने जंगलों और पहाड़ियों के बीच है पवित्र स्थल सिहावा। उसके बाद है chitrakoot. chitrakoot भगवान राम की शिव से भेंट, भगवान शिव और पार्वती माता से भेंट यहाँ पे हुई थी। chitrakoot को बस्तर क्षेत्र में राम वन गमन के ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व का स्थल माना जाता है। तो ये जो जगह है यहाँ पर बस्तर क्षेत्र में है, बस्तर जिले का मुख्यालय है जगदलपुर। और भगवान वनवास काल में भगवान राम जगदलपुर क्षेत्र से गुजरे थे। ऐसा भी माना जाता है यहाँ से chitrakoot का रास्ता जाता है एक। और जगदलपुर को पांडवों के वंशज काकतीय राजा ने अं, अपनी अंतिम राजधानी भी बनाया था। और उसके बाद फाइनली सुकमा, भगवान राम के पदचिन्ह यहाँ पर मिलते हैं। मान्यता के अनुसार सुकमा जिले में एक जगह है रामा राम, जहाँ पे भगवान राम के पैरों के निशान हैं और यहीं पे उन्होंने भूमि देवी की पूजा भी की थी। तो ये है वो नौ जगह पहले चरण में, और दूसरे चरण में फिर और बहुत सारी जगह हैं जिनका विकास होगा धीरे धीरे, लेकिन पहले चरण में ये नौ जगह हैं जिनका विकास होगा। उम्मीद करते हैं जैसे उत्तर प्रदेश में ये माना जा रहा है कि ayodhya मंदिर जब एक बार भव्य बन जाएगा तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे पर्यटन बढ़ेगा, राइट। इसी तरह से chhattisgarh में भी राम वन गमन पथ बनने के बाद टूरिज्म और ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा होगी, रोजगार का सृजन भी होगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर आपके जो भी विचार हैं, अगर आप chhattisgarh से हैं और इन जगह के बारे में और ज़्यादा तथ्य जानते हैं तो ज़रूर कमेंट्स में लिखिए, हम आपके कमेंट्स का इंतजार करेंगे। Thank you for watching study I Q.